हेलो फ्रेंट्स आज हम बनाने जारे हैं गाजर का पराठा यह बहुत ही टेस्टी होते हैं और सर्दियों के दिरों में बहुत ही अच्छे लगते हैं अगर आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज तो सब्सक्राइब कर दे और पुछल को जरूर दबाएं और लाइक शीर और कमेंटज ज़रू करें आज हम बना जारें गाजर के पराठे गाजर की पराठे बनाने के लिए दो गाजर को हम कत्व कस कर लेंगे उसको नमक में मिलाकर हम 10 से 15 मेर तक रख देंगे उसका पानी निकाल लेंगे देखिए पाई निकालने के बाद आप हमारा गाजर ऐसा दिख रहा है एक चमश अद्रक खिसा हुआ दो तीन हरी मर्ची पारी कटी में थोड़ा सा जीरा पाउडर थोड़ा सा धनिया पत्ता कटा हुआ और स्वालमसा नमक अब हम काजर का मसाला त्यार कर देंगे खिसिग में काजर में हम अद्रक हारी मिर्ची कटी के धनिया के पत्ते और जीरा पाउडर मिक्स करेंगे हमने पहले इसमें नमक मिला लिया था पाई निकालने के लिए इसे बहुत थोड़े मात्रा में हम इसमें नमक डालेंगे हमारा मसाला त्यार हो गया हमने पहली पराठी का आठा गूत लिया है आठे में देखिए 2 पाठा इसमें थोडा सा ओयल और नमक डालके हमने आठा त्यार करें हमने एक लोई ले ले ली अब इसमें हमने गाजर के फीलिंग को भरेंगे अब इसमें हम धेद्य काजर की फीलिंग को भरेंगे हमने बहुत अच्छे से काजर की फीलिंग को भर लिया अब हम इसे हलकी हाथ से वेल लेंगे हम थोड़ा सा आठा टस्ट करेंगे और अपने पराठी को वेल लेंगे देखिए हमने हमारे पराठी को बेल लिया है आप गाजर का पानी अच्छी तरह से चरूर निकाल दे नहीं तो ये पराठी फट जाएंगे अब खुब हलके हाथ से बेली हम ऐसे ही बाकी सारे पराठी भी बेल लेंगा हमने सारे पराठी बेल लिया है अब हम इन्हें सेख लेंगे देखे हमने अपने पराठी को सेखने के लिए रख दिया है अब दो तरफ से इस से अच्छी तरह से शेख लेंगे बद्यम आज कर हमारे पराठी को इस लिए है अब इसमें तेल डालेंगे आप तेल बटर या खी कुछ भी डाल कर से सेख सकते हैं हम दोनों तरफ इसे बहुत अची तरह से सेख रेंगे पलक पड़ाटे देखिए हमारे पराठी कैसे सेख रहे हैं अब हम इसे इकाल देगे देखिए हमारे गाजर के पराठी त्यार है आप इसे आलू की सची या चामाटर केचर या बटर किसी की भी साथ खा सकते हैं बहुत इस वाद लगते हैं आप इसे ज़रू ट्राइग करें आप इसे ज़रू ट्राइग करें